अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल अखंड मंथन। जैसा कि हम 28 जुलाई से आरंभ कर चुके हैं महाराष्ट्र के महान संत श्री दत्तावधूत की भविष्यवाणियों पर आधारित विशेष वेब सीरीज, जिसमें हमने कल आपको संसार में घटने वाली घटनाओं के संदर्भ में श्री दत्तावधूत की भविष्यवाणियों से अवगत कराया था। लेकिन श्री दत्तावधूत द्वारा सन 3000 तक की भविष्यवाणियां कर दी गई हैं, जिसमें हमें कई आश्चर्यजनक भविष्यवाणियां भी देखने को मिली हैं। कल के एपिसोड में आपने देखा कि कैसे संसार के 180 देशों में किन-किन स्थानों पर भूकंप और प्राकृतिक आपदाएं देखने को मिलेंगी और कैसे समुद्र मैदान और समतल भूमि समुद्र में परिवर्तित हो जाएगी। इसी प्रकार से आपने देखा कि कैसे तीसरे विश्व युद्ध में पूरे संसार के देश दो भागों में बढ़ जाएंगे, लेकिन साथ में हमने आपको ये भी बताया कि संसार भर में होने वाले इस विनाशकारी युद्ध को रोकने के लिए हमारे भारतीय संतों महात्माओं की पुण्य आत्माएं कार्य कर रही हैं और जहां तक संभव होगा वे इस विनाश को टालने का प्रयास करेंगी। अब आज के एपिसोड में देखें कि श्री दत्तावधूत ने आने वाले समय के लिए किस प्रकार की भविष्यवाणी की है। तीसरे विश्व युद्ध को लेकर के उनका कहना है कि ये किसी भी समय आरंभ हो सकता है, लेकिन ये चीन और इस्लामिक देशों द्वारा रोम पर हमला करने के पश्चात आरंभ होगा, जिसमें मिस्र, लीबिया, सीरिया, सऊदी अरब और अन्य इस्लामी देश इजराइल के विरुद्ध इस भयानक युद्ध में सम्मिलित होंगे। इस युद्ध में बहुत सारे नागरिक और सैनिक मारे जाएंगे। चीन इस युद्ध में इस्लामिक देशों का समर्थन करेगा, ये उनके साथ मिल भी सकता है, जबकि अमेरिका इजराइल का समर्थन करेगा, जिसके कारण अमेरिका और चीन के बीच शत्रुता पैदा होगी। अत्यधिक इस्लामिक देशों को मदद देने के बहाने चीन कई मुस्लिम पंथी देशों को निगल जाएगा। ये अमेरिका को चीन के विरुद्ध भयानक युद्ध छेड़ने के लिए विवश भी कर देगा। परिणाम स्वरूप तिब्बत चीनी कब्जे से मुक्त हो जाएगा। इजराइल और अरब देशों में कभी शांति नहीं रहेगी। किसी न किसी आधार पर वे हमेशा युद्ध करते रहेंगे। सैकड़ों हजारों लोग मारे जाएंगे और आखिरकार अरब देश सैनिकों की कमी होने पर बाहरी लोगों को अपनी सेनाओं में भर्ती करना आरंभ करेगा। मध्य पूर्व खून से लथपथ हो जाएगा। इसी के साथ इस्लामिक फ्रंट आतंकवाद को बढ़ावा भी देने लगेगा। आतंकवादी गतिविधियां अमेरिका को परेशान करेंगी और कई सरकारों पर उचित कदम उठाने के लिए दबाव डाला जाएगा।
इसके बाद अमेरिका द्वारा पाकिस्तान और अन्य मुस्लिम देशों को आतंकवादी गतिविधियों को बढ़ाने वाले देश की लिस्ट में सम्मिलित किया जाएगा। वे कहते हैं कि 2005 के बाद से ही अमेरिका और मध्य पूर्व में बदलाव आने लगेगा। ये बदलाव 2030 तक चलेगा। इस दौरान भारत अमेरिका का समर्थन करेगा और चीन मध्य पूर्व के देशों और पाकिस्तान के साथ खड़ा होगा। तीसरा विश्व युद्ध कट्टर इस्लामिक देशों और ईसाई धर्म के बीच लड़ा जाएगा। इस दौरान सभी इस्लामिक देश जैसे संयुक्त अरब अमीरात, कुवैत, मिस्र, Qatar, Yemen, Oman, Iran, Iraq, Pakistan, Saudi Arab, Libya, Syria और जॉर्डन एकजुट होकर वेटिकन सिटी और इटली और इजराइल पर हमला करेंगे। इस युद्ध के दौरान चीन की सेना अपने अति आधुनिक अस्त्र शस्त्रों का प्रयोग करेगी और चीनी वायुसेना द्वारा इस्लामिक राष्ट्रों को समर्थन दिया जाएगा। इस युद्ध के दौरान दुनिया के देशों में नए नए गठबंधन बनने आरंभ हो गए, जैसे सभी मध्य ईसाई राष्ट्र अर्थात पुर्तगाल, इजराइल, रूस, America, Canada, Spain, Italy, Australia, New Zealand, Euro Germany, France, England और अन्य यूरोपीय राष्ट्र स्पेन एक गठबंधन बनाएंगे और जवाबी हमला करेंगे। भारत और जापान द्वारा ईसाई राष्ट्रों को खुलकर समर्थन दिया जाएगा। जब भारत ईसाई देशों का साथ देगा तो इस दौरान भारत में एकाएक जनसंख्या की कमी होनी आरंभ हो जाएगी। इसी प्रकार से 2045 तक चीन की जनसंख्या उसकी वर्तमान जनसंख्या से घटकर 20% ही रह जाएगी। श्री दत्तावधूत के अनुसार भारत के इन राज्यों में इन स्थानों पर यूई बम हमलों से प्रभावित होने की संभावना व्यक्त की जा रही है। यानी कि परमाणु बम जिन स्थानों पर फेंके जाएंगे भारत में, वो स्थान है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, अहमदाबाद, हैदराबाद, लखनऊ, कानपुर, इलाहाबाद, पुणे, गोवा, नासिक, औरंगाबाद, अमृतसर, जैसलमेर, श्रीशैलम, पटना, जालंधर, वाराणसी, बीकानेर, डिब्रूगढ़, झांसी, होसपेट, भटिंडा, मदुरै, जोधपुर, भोपाल, सोलापुर, नागार्जुन सागर, पठानकोट, कोल्हापुर, भाखड़ा नांगल, कोहिमा, इम्फाल, नागपुर, विशाखापत्तनम और भुवनेश्वर। 2030 तक विश्व युद्ध के समाप्त होने का समय आ जाएगा और संसार भर पर लागू करने के लिए एक नई आचार संहिता भी अस्तित्व में आ जाएगी, जिसे स्कूलों में बच्चों को पढ़ाया जाएगा। 2030 तक भारत के इन राज्यों में जैसे अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, कन्याकुमारी, अहमदाबाद, भावनगर, रत्नागिरी, गोवा, मैंगलोर, कालीकट, अल्लेपी, त्रिवेंद्रम, माहे, कोची, नागापट्टनम और मछलीपट्टनम में बड़ी भारी तबाही होगी और इसमें बड़े स्तर पर जान माल का नुकसान होने वाला है।
इस अवधि में कैस्पियन सागर और काला सागर का विलय हो जाएगा, जिससे इन दोनों सागरों के बीच का पूरा क्षेत्र जलमग्न हो जाएगा। प्रशांत महासागर, आल्पस और अन्य क्षेत्रों से घिरे पर्वतीय क्षेत्रों में कई भूकंप आएंगे। जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया है कि जब तीसरा विश्व युद्ध चल रहा होगा तो इसमें संसार के कई देश आपस में मिलकर एक नया संगठन बनाएंगे। इस संगठन के सदस्य देशों के नाम इस प्रकार हैं, जैसे Pakistan, Iran, Iraq, Kuwait, Qatar, संयुक्त अरब अमीरात, Oman, Yemen, Saudi Arab, Syria, Jordan, मिस्र, लीबिया आदि देश एक संधि पर हस्ताक्षर करेंगे। जब सारे मुस्लिम देश एक साथ मिलकर इजराइल और अमेरिका के विरुद्ध युद्ध छेड़ेंगे तो इसी समय चीन द्वारा अरब देशों को चोरी छिपे इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल यानी ICBM जैसे अत्याधुनिक हथियार दिए जाएंगे। कुछ ऐसे ही हथियार की सप्लाई करने के बाद तीसरे विश्व युद्ध की आग और तेजी से भड़कने लगेगी। इसी घटना के बाद से ही तीसरे विश्व युद्ध की नींव पड़ जाएगी। इस दौरान इजराइल का प्रभुत्व संसार भर में बहुत तेजी से फैलेगा। इधर कट्टर इस्लामिक देशों को मदद पहुंचाने के बहाने चीन कई मुस्लिम सहयोगी देशों का अस्तित्व ही समाप्त कर देगा। यहां अमेरिका को चीन के विरुद्ध भयानक युद्ध भड़काने के लिए विवश किया जाएगा। ये भी आशा व्यक्त की जा रही है कि जिस समय ये सारी घटनाएं घट रही होंगी उसी समय तिब्बत चीन के चंगुल से आजाद हो जाएगा। इस भविष्यवाणी में स्वामी जी द्वारा यह भी कहा गया है कि इजराइल और अरब देशों में कभी भी शांति नहीं रहेगी, किसी न किसी आधार पर वो हमेशा युद्ध करते रहेंगे एक दूसरे से या फिर दूसरे शत्रु राष्ट्रों से। इसमें सैकड़ों हजारों लोगों के मारे जाने की आशंका है और आखिरकार अरब देश सैनिकों की कमी होने पर बाहरी लोगों को अपनी सेनाओं में भर्ती करना आरंभ कर देगा और इसी समय मध्य पूर्व का जो क्षेत्र है वो खून से लथपथ हो जाएगा। जबकि संसार भर के मुस्लिम देशों को एकत्र होने से बना इस्लामिक फ्रंट आतंकवाद को बढ़ावा देगा। आतंकवादी गतिविधि अमेरिका को परेशान करेगी और कई सरकारें उचित कदम उठाने के लिए अमेरिका पर दबाव डालेंगी। 2045 तक चीन की वर्तमान जनसंख्या में भी कमी आने लगेगी। आप हमसे प्रायः पूछा करते हैं कि अगर परमाणु बम से हमला हुआ तो भारत के कौन-कौन क्षेत्र तबाह हो सकते हैं, तो ये भी हमने आपको बता दिया है इससे पहले कि कौन-कौन से स्थानों पर ये आशंका बढ़ सकती है। लेकिन दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता जैसे शहरों को तो विशेष रूप से निशाना बनाया ही जाएगा। इसके अतिरिक्त श्री दत्तावधूत ने यह भी भविष्यवाणी की है कि बिजली पैदा करने के लिए नए-नए तरीके खोजे जाएंगे और उन्होंने ये भविष्यवाणी बहुत पहले ही कर दी थी कि लोगों को पारंपरिक लैंडलाइन के बजाय बिना तार के फ़ोन का प्रयोग करना लोग आरंभ कर देंगे। इस समय पोर्टेबल वायरलेस टीवी भी पहचान में आने लगेगा। कैंसर और एड्स जैसी घातक बीमारी का भी इलाज खोज लिया जाएगा। इसके अलावा भारतीय लोगों के अंदर अध्यात्म के प्रति रुचि बढ़ने लगेगी और इसी कारण से ध्यान, मंत्र विज्ञान, त्राटक, योग आदि विषयों पर रिसर्च के काम अधिक से अधिक किए जाएंगे।
इन प्रयोगों का लक्ष्य ये होगा कि आखिर गुप्त शक्तियां कैसे प्राप्त की जा सकती हैं। वो ये भी भविष्यवाणी कर रहे हैं कि 2030 तक पृथ्वी की धुरी में अधिक परिवर्तन देखने को मिलेगा और इस दौरान पृथ्वी की ग्रही स्थिति में भी अंतर आने के कारण संसार में भौतिक, सामाजिक और समाज के लोगों के स्वास्थ्य पर बड़ा प्रभाव पड़ने जा रहा है। उनके अनुसार 2030 तक पृथ्वी की धुरी 30 डिग्री तक झुक सकती है। इसी कारण पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण शक्ति में भी परिवर्तन होगा और यही कारण होगा कि भूकंप आने की घटनाएं अब आम बात हो जाएंगी और एक के बाद एक करके भूकंप आने लगेंगे। इनमें से तो कई भूकंप की घटनाएं ऐसी होंगी जिसमें लोगों को संभलने का अवसर तक नहीं मिलेगा। वो बता रहे हैं कि इस दौरान समुद्र में सुनामी आने के कारण समुद्र की लहरें 400 फीट तक ऊंची उठेंगी और तटीय क्षेत्रों में भारी तबाही मचाएंगी। इस समय मनुष्य को इतना कष्ट मिलेगा कि वह सर्वशक्तिमान ईश्वर को पुकारने लगेगा और भगवान के दर्शन की इच्छा उसके मन में प्रबल हो जाएगी। तो दर्शकों, ये था स्वामी दत्तावधूत की भविष्यवाणियों का हमारा ये तीसरा एपिसोड। आशा कर रहे हैं कि आपको स्वामी दत्तावधूत की ये भविष्यवाणियाँ आपकी जानकारी बढ़ा रही होंगी आने वाले समय को लेकर के। और यहाँ पर तो स्वामी जी ने विशेष रूप से परमाणु युद्ध से हमारे देश के कौन-कौन से राज्य और कौन-कौन से शहर प्रभावित होने वाले हैं, इस बारे में भी उन्होंने जानकारी दे दी है। और इसी तरह से तीसरे विश्व युद्ध के बारे में भी उन्होंने जानकारी दे दी है। कुछ ही दर्शक ऐसे हैं जो प्रश्न उठाते हैं कि अभी तीसरा विश्व युद्ध आरंभ नहीं हुआ है, आप अपनी टीआरपी सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए ये सारी बातें कर रहे हैं। लेकिन आप ये समझें कि जो श्री दत्तावधूत जैसे संत महात्मा हैं, इनको तो अपनी ख्याति बढ़ाने की कोई आवश्यकता नहीं थी, तो फिर आखिर उन्होंने इस तरह की भविष्यवाणी क्यों की है? तनिक इस पर भी विचार करें, क्योंकि ये वो संत हैं जो कि हिमालय में रहते हैं और उन्होंने आश्रम मैट जैसा कुछ भी नहीं बनाया है और वो बहुत ही साधारण जीवन व्यतीत करते हैं और वो लोगों से मिलते भी नहीं हैं। तो ऐसे संत महात्मा का क्या उद्देश्य होगा ऐसी भविष्यवाणियां करने के पीछे, इस पर भी आप विचार करें, क्योंकि हम पर आरोप तो आप लगाते हैं और कहीं ना कहीं आपका वो एक तथ्य सही भी हो सकता है, लेकिन हमारे संतों महात्माओं ने ऐसी बातें क्यों की हैं, तनिक इस पर भी विचार करें तो आपको फिर ये पता लगेगा कि आखिर इस तरह की भयानक भविष्यवाणी करने के पीछे उनका उद्देश्य क्या था। क्योंकि उनको तो यूट्यूबर्स बनना नहीं है, उनको सब्सक्राइबर बढ़ाने नहीं है, उनको व्यूज़ नहीं बढ़ाने हैं, उन्होंने तो अपनी पुस्तक के माध्यम से ये ज्ञान दे दिया है और अब हम उनकी पुस्तक के कुछ अंशों को आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। तो चलिए, हो सकता है कि हमारा उद्देश्य सब्सक्राइबर बढ़ाना हो और निश्चित तौर पर कौन नहीं चाहेगा कि आपके फॉलोवर्स ज़्यादा बढ़ें, और हमारा तो उद्देश्य है कि सनातन धर्म को फॉलो करने वाले अधिक से अधिक बढ़ें, अब उनकी संख्या बढ़े, तो हमारा तो प्रयास इसी संदर्भ में है, वरना व्यक्तिगत रूप से हमें भी कोई फॉलोअर या सब्सक्राइबर बढ़ाने की कोई आवश्यकता नहीं है।
तो स्वामी श्री दत्तावधूत की ये भविष्यवाणियों की जो श्रृंखला है ये सात से आठ एपिसोड में होगी और इसमें जो विशेष बात यह है कि स्वामी जी ने तीन हज़ार तक की भविष्यवाणी कर दी है। अभी हम 2024 में चल रहे हैं, लेकिन उन्होंने तीन हज़ार तक की भविष्यवाणी कर दी है। तो आप सोचिए कि ये श्रृंखला कितनी रोचक होने वाली है, कितनी ज्ञानवर्धक होने वाली है और आने वाले समय में मनुष्य का जीवन कैसा होगा, उसके स्वरूप में किस प्रकार का परिवर्तन आएगा, उसकी सोच में कितना परिवर्तन आने वाला है और किस प्रकार से मानव अपने विकास की और विनाश की दोनों कहानियां साथ-साथ लिखने जा रहा है। तो ये देखना बहुत रोचक होगा इन भविष्यवाणियों के माध्यम से। यदि आपके पास भी अपने क्षेत्र के कोई साधु संत महात्मा, कोई दिव्य दृष्टि रखने वाले ऐसे कोई महात्मा है तो उसकी जानकारी भी आप हमारे व्हाट्सएप नंबर सात नौ शून्य पाँच चार एक चार नौ छः पाँच पर हमें भेज सकते हैं। और इस प्रकार के जो तथ्य हमें मिलते हैं वो हमारे लिए बहुत सहायक होते हैं। और अखंड मंथन ही एक ऐसा संसार का एकमात्र ऐसा चैनल होगा जिस पर भविष्य को लेकर के हमने हर प्रकार के जो तथ्यों को आपके समक्ष रखा है। संभवतः अगर आप किसी का भी एस्ट्रोलॉजी चैनल देखें तो वो व्यक्ति विशेष का होता है और व्यक्ति विशेष के चैनल में आपको व्यक्ति विशेष की ही बातें देखने और सुनने को मिलती हैं। लेकिन अखंड मंथन एक ऐसा मंच है जहां पर आपको न सिर्फ देश और संसार के भविष्यवेत्ताओं की भविष्यवाणियों के बारे में जानकारी मिलती है, वहीं हमारे जो साधु संत हैं, हमारी प्राचीन परंपरा के माध्यम से जो भविष्यवाणियां की गई हैं, जो समय के प्रति सचेत किया गया है, उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देते रहते हैं। तो अखंड मंथन इसीलिए एक विशेष मंच है और जब तक सारे विषय इस पे सम्मिलित नहीं होंगे तब तक मंथन होगा भी नहीं, और जब मंथन होगा तभी निष्कर्ष निकलेगा। जैसे समुद्र मंथन हुआ था तो उसमें अमृत और विष के साथ साथ चौदह रत्न भी निकले थे। तो इसी प्रकार से अखंड मंथन के द्वारा भी जब विभिन्न विषयों पर और विभिन्न विद्वानों के मतों का जब सम्मिश्रण होगा, उसका मंथन होगा, तो उससे भी एक नया निष्कर्ष निकलेगा। लेकिन इसके लिए आपको थोड़ी प्रतीक्षा करनी होगी, थोड़ा धैर्य रखना होगा। और एक बात उन दर्शकों को और भी हम बताते चलें जो ये कहते हैं कि आप ये बता रहे हैं ये हो नहीं रहा है, तो दर्शकों हम बता रहे हैं इसलिए नहीं बता रहे हैं कि ये घटनाएं हो जाएं। आप ये क्यों हमसे बार बार पूछा करते हैं कि जो हम बता रहे हैं वो हो नहीं रहा है? अच्छा है ना, विनाश की घटनाएं, सर्वनाश की घटनाएं ना ही हो तो अच्छा है ना, इसकी प्रतीक्षा क्यों करना। लेकिन हमारा ये भी दायित्व है कि जो इस प्रकार की भविष्यवाणियां की गई हैं पहले, उसको भी तो आपके समक्ष रखा जाए। और मंथन तो आपको इस बात पर आप आरंभ करना चाहिए कि आखिर उनका उद्देश्य क्या था, उन्होंने क्यों इस तरह की बातें लिखी हैं, क्या वो मनुष्य को क्यों सावधान करना चाहते थे। तो ये बहुत सारी ऐसी बातें हैं, तो कृपया इस तरह के निरर्थक प्रश्न हमसे पूछते हैं तो हमारे पास कोई उत्तर नहीं होता है। जब आप पूछते हैं कि आपने ये बताया था ये हुआ नहीं, अभी तेरह दिन के पक्ष के बारे में बहुत सारे दर्शक पूछ रहे थे कि आपने तेरह दिन के पक्ष में बताया था। अगर आप देखें और संसार भर में देखें तो उस तेरह दिन के पक्ष में बड़ी बड़ी घटनाएं हुई हैं। अब आप ये चाहते हैं कि एक साथ एक करोड़ लोग मार दिए जाएं तो ये संभव नहीं है।
लेकिन आप देखिए इस समय आकस्मिक रूप से घटनाएं कितनी घट रही हैं। कहीं विमान दुर्घटना देखने को मिल रही है, कहीं दिल्ली में एक घर में पानी एकदम जल प्रलय वाली स्थिति आ जाती है, रेल दुर्घटना आपको देखने को मिल रही है। तो ये छोटी-छोटी घटनाएं हैं जो आपको सचेत करने के लिए पर्याप्त हैं। तो आप ध्यान रखें और इस बात की प्रतीक्षा ना करें कि जो भयावह घटनाओं की भविष्यवाणी हम कर रहे हैं वो सत्य हो जाएं। अच्छा है कि वो सत्य ना हो, और वो सत्य क्यों नहीं हो रही हैं ये भी हमने आपको इस वेब सीरीज़ में बताया है कि कुछ हमारे साधु संत महात्मा हैं जो हिमालय की घाटियों में तपस्यारत हैं और वो भारत को किसी भी विनाश से बचाने के लिए बहुत ही प्रयास कर रहे हैं। यहाँ तक कि वो संसार को इन विनाशकारी घटनाओं से बचाने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन जब मनुष्य के पाप और अधर्म की संख्या बढ़ जाएगी तो संभवतः उनका ये प्रयास भी निष्फल होगा और तब फिर इन घटनाओं को घटने से कोई रोक नहीं पाएगा। तो बने रहे हमारे साथ, देखते रहें समय से पूर्व समय की जानकारी प्राप्त करने के लिए अखंड मंथन। धन्यवाद, नमस्कार।